येस बच्चों बच्चों तो अब आपको बताऊंगा के salt analysis के लिए सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा important वाइवा questions कुन से है salt analysis practical के लिए तो देखो बच्चों सबसे पहले जैसे water water acidic water acidic and basic radical वो बच्चों हम एक पर देख लेते हैं तो आप देखेंगे के acidic और basic radicals क्या होते हैं तो आप देखो बच्चे acidic और basic radicals क्या होते हैं तो आप देखोगे कि जैसे positive charge वाला जो रोगते यह को होते हैं यहां इसके बाद बच्चों से बच्चों चो यहां बच्चों तो इसलिए तो इसके बात बच्चों इसमें में तो आप देखेंगे के फ्लेम टेस्ट का बच्चों क्या होता है कि ना जैसे फ्लेम टेस्ट बहुत असान है जो कि जैसे कि आप लोगों ने चैप्टर नमबर टू इलेवन करते हैं तो उसके इलेक्ट्रोन जो है इस तरह से अगले शेल्स में चल जाते हैं यहां पर लेक्ट्रोन यहां चल जाएगा लेकिन वापस आता है तो इनर्जी छोड़ता है ठीक है ना तो यही बच्चों हैं आपर क को पुष्य करके भी कि किया है कि मिस्ट्री फिलेम टेस्ट की तो आप देखोगे के पहले लुद्प आप हीट ब्रून काई टोकिледक पर टेसट्रॉन जो जाते हैं लब तो हाइयर लेवल फिर वह थोड़ दर वापस आते हैं न क्योंकि इतनी हीट नहीं देरे के लेक्ट्रोन भार निकल जाएगा उसके बाद बच्चों अगला कोशन आता है कि यह वाला तो यह उसको फ्लेम टेस्ट की पेस्ट बनाते हैं तो पच्छों यह उसको सौल में करता है ठीक है न सीजी फ्लेम होते हैं लाइट ग्लास रोड को यूजनी करना बच्चे ग्लास रोड में सोडियम सिलिकेट होता है जो की खुद का लड़ देने लग जाता है प्लेटिन अं बच्चों आप देखोगे कि बेरियम सॉल्ट जो है वो एक दम से कलर क्यों नहीं देता है कि वो बेरियम का क्लोराइट थोड़ा सा लेस्व लेटाइल है अच्छा उसके बाद बच्चों आगे की बात करें बोरेक्स भी टेस्ट वगराब हम नहीं करते तो उसको बच्चों अब बाइड कर सकते हो उसके बाद बच्चों यह वाला कोशन तो मेरा फेवरेट एन एसलर रिजेंट का फॉर्मुला बताओ नैसलर रिजेंट जो है बच्चों उसका जो फॉर्मुला है वह है के टू एजी आई-फूर है ना उसके बाद डैल्यूट सिल्फियूरीक बच्चों हम लोग प्रफर करते हैं क्योंकि डैल्यूट सियल जो है वह अगर आप डैल्यूट सिल फिर अपना ही आगे ना डूरिंग एचल गैसे से वाल्व जो की बार पर क्लॉराइट का टेस्ट दने लग जाएगा ठीक है एचल कैसे ऑल्सों गिवन आउट सोदा कार्वन डाइकसाइड और सोटू डोनों फ्लेम टेस्ट देते हैं स्वारी लाइम वाटर को मिलकी कर देते हैं तो कैसे दोनों को डिस्पीचमेंट करोगे तो एससे टूर्ट सेवन को ग्रीन कर देता है ऐसे को फॉर्टीध क्वेशन तो बहुत ही इमपॉर्टन ऐसी 41 भी इसोफोर को ब्लैक कर देगा लेकिन ब्रूमीन नहीं बहुत ज्यादा अच्छे से बच्चों इसको करना कार्बोनेट की टेस्ट कैसे करोगे बच्चे डैलुट सिल्फ्यूरीक एसेट के बाद साथ सीयोटू की एफरवेसेंस निकलेगी और लाइम वर्टर क्या होता है कैल् लुट सिल्फ्यूरीक एसेट करोगे तो रॉटन एक जैसी स्मेल आएगी जो की लैड एसीटेट का के बेपर को जो है वो ब्लैक कर देती है कार्वेंट एकसाइड के अलावा कौन सी और कैसे लाइंवाटर को मिलकी करती है अभी उपर पताया था सल्फर डैकसाइड करती ह और उसके बाद बच्चों नेक्स कोशन जो हम देख रहे है वह अच्छा जो मुझे लग रहा है वो लग रहा है यह रिंग टेस्ट वाला रिंग टेस्ट बच्चों जो है यह बहुत जादा इंपॉर्टेंट है डाग ब्राउन रिंग जो जंक्शन पर बनती है ठीक है ना साइड से ऐसे करके एसे टेस्ट च्यूप को यहाँ पर डॉपर से भी बेटें व्याटर से जो है ना इस को बनेगी ठीक है ना जंक्शन पर बनेगी सको हम बोलते टैस्ट फूर नाइटरेट ब्राउन रिंग बढ़ा फेमस टेस्ट होता है और उसके बाद आ जाता है पर देविए फोर फोर फोड़ा है तो नीचे नीचे रहता है रियक्ट विज स्मॉल अमांट ऑफ नायट्रेट उसके बाद बच्छो कुरॉमाइल क्लोराइट तो बहुत ही जादा पूछते हैं ठीक है ना तो हीट वाइट स्मॉल अमांट ओफ मिक्शर विद एक लोराइट करने के बाद डीप ब्राउनिश रैड वेपर आते हैं किसके क्रोमाइल क्लोराइट के पास दीज वेटरा येलो प्रेसिबिटेट करना पड़ेगा उसके बाद बच्छों आगे की बात अगर करें तो यह वाला कोशन बच्छों मेरे को अच्छा लग रहा है कि अच्छा उसके बाद बच्छों आगे की बात करें तो औरीजनल सुलूशन जब हम बनाते हैं वह कभी भी निट्रिक आसिड में नहीं बनाते बैटा निट्रिक आसिड खुदी ऑक्सिडाइज कर देता है चीजों को यह वाला तो मतलब आना ही आना है यह मैंने पिछली वी है वह क्यों एड़ करते हैं एच फॉर वेच के साथ क्यों कॉमन एन एफट की वज़े से वेच माइनस की कंसेंट्रिशन को कम करने के लिए यह वाला 62 कोशन बहुत बहुत है इंप्र उसके बाद जो है यहां पर ग्रुप टू वाला यह वाला कोशन गुरुप 60 के एच्छ क्यों पास करते हैं एच फॉर वेच के साथ ताकि बढ़ाया जा सके सलफाइट आयन की कंसेंट्रेशन को मेरी पिछली वीडियो जुरूर देखना जिसमें मैंने बच्छों बताया है बेसिक्स ओफ कॉमन एन इफेक्ट और सॉलूबिलिटी प्रोड़क्ट यह भी बच्च सोडियम कार्बोनेट क्यों नहीं ले सकते हैं मोनियम कार्बोनेट की जगा पर सोडियम कार्बोनेट जो है न वह एक बहुत ही क्या सकते हो बहुत ही बच्छों क्या है वह एक स्ट्रोंग एलेक्ट्रलाइट है तो इतनी हाई कंसेंट्रेशन कार्बोनेट की होगी तो फिर Thanks for watching the video and do watch this video again and again to understand the concepts क्योंकि chemistry, practical के जो यह वाले concepts है, यह 12th में थियोरी में नहीं है, तो आप लोगों को मुश्किल लगते हैं बच्चों इसलिए, इस वीडियो को बार बार आगे पीछे करके देखो तो आपको बहुत अच्छा लगेगा इसको शेर भी जुरूर करना, लाइक करना और चैनल को सस्क्राइब करना Thanks for watching the video